नमस्कार, मैं doctor Gajendra Gupta BVD government college Chimanpura Shahpura से बोल रहा हूँ। <clears throat> आज का ये जो वीडियो लेक्चर है बीएससी पार्ट सेकंड के बच्चों के लिए है। और छात्रों, जैसा कि आपको पता है कि अपन पेपर थर्ड पढ़ रहे हैं और इसका पेपर थर्ड में पिछला लेक्चर अगर आपने देखा हो वीडियो लेक्चर मेरा, तो यूनिट जो फोर्थ है वो अपन ने स्टार्ट की थी और उसके अंदर अपन ने ये देखे थे कि गेट्स कितने प्रकार के होते हैं, जिसमें or and not logic gates के बारे में अपन ने बात की थी। आज जो अपन बात करेंगे, एक तो इसमें Switching की बात करेंगे कि Switching क्या होती है और परिपथों के द्वारा किस तरह से अपन Switching प्राप्त कर सकते हैं और एक तर्क परिपथ किस तरह से बनाए जा सकते हैं। तो सबसे पहले Switching के रूप में डायोड को, जो पीएन जंक्शन डायोड है उसको अपन डायोड स्विच के रूप में काम में लेते हैं। इसमें कुछ बातें मैं आपको बताना चाहूँगा कि आदर्श स्विच की ऑन अवस्था में प्रतिरोध शून्य होता है तथा ऑफ अवस्था में प्रतिरोध अनंत माना जाता है, जिससे ऑन अवस्था में प्रतिरोध शून्य होने का मतलब ये हुआ स्विच कोई रेजिस्टेंस नहीं बता रहा है तो करंट का फ्लो या धारा का फ्लो आराम से हो सकता है, जैसा कि अपन जानते हैं, और अनंत प्रतिरोध होने में धारा बिल्कुल प्रवाहित नहीं होगी। अर्धचालक डायोड जो है स्विच के अनुरूप ही होता है, क्योंकि इसके अंदर दो अभिनति लगती है, अग्र अभिनति और पश्च अभिनति। इसलिए अग्र बायसित अवस्था में इस डायोड का जो प्रतिरोध होता है बहुत कम होता है, लगभग 200 ओम के आसपास, लेकिन शून्य नहीं होता। पश्च बायसित अवस्था में इसका प्रतिरोध बहुत अधिक होता है, लगभग 10 की पावर 5 ओम के आसपास होता है, लेकिन ये अनंत भी नहीं होता। अतः Switching के लिए डायोड को एक आदर्श युक्ति हम नहीं मान सकते हैं। स्विच का काम तो करेगा, लेकिन जो आदर्श युक्ति के लिए कंडीशंस होती हैं वो डायोड पालना नहीं करता, इसलिए इसको आदर्श युक्ति नहीं मान सकते। इलेक्ट्रॉन तथा होल की गतिशीलता में अंतर होने के कारण यदि किसी समय डायोड पर वोल्टता एकाएक परिवर्तित कर दी जाए तो इलेक्ट्रॉन इस परिवर्तन के अनुरूप तुरंत व्यवहार करने लगते हैं, परंतु होल ऐसा नहीं कर पाते हैं। इस वजह से डायोड में Switching चाल जो है सीमित होती है। जब डायोड को एक आदर्श युक्ति की तरह स्विच की तरह तो काम में ले सकते हैं, लेकिन एक आदर्श स्विच की तरह काम में नहीं ले सकते, इसलिए इसका दूसरा विकल्प जो Switching के लिए सोचा गया वो है ट्रांजिस्टर। ट्रांजिस्टर नॉर्मली स्विच में एनपीएन उभयनिष्ठ उत्सर्जक विधा में इसको प्रयुक्त करते हैं, ट्रांजिस्टर के निर्गम अभिलाक्षणिक वक्र को हम तीन भागों में बांट सकते हैं। अब ये देखेंगे अपन कि ट्रांजिस्टर Switching की प्रक्रिया को कैसे संपन्न करता है और इसको किस तरह से बताता है। इसको डिफाइन करने के लिए ट्रांजिस्टर को तीन क्षेत्र में डिफ बांटा गया है। पहला अंतः क्षेत्र, जिसको कट ऑफ रीजन बोलते हैं अपन, दूसरा संतप्त क्षेत्र जिसको सैचुरेशन रीजन बोलते हैं, और तीसरा एक्टिव रीजन जिसको सक्रिय क्षेत्र कहते हैं। अगर बच्चों आपने ट्रांजिस्टर के बारे में चूँकि पढ़ा है बीच में, तो ट्रांजिस्टर के लिए अगर ग्राफ खींचे आईसी और वीसीई के बीच में, तो ये जैसे मैंने ग्राफ बताया है इस तरह से ग्राफ इसमें बताते हैं और एक लोड लाइन इसमें बताते हैं, और इस लोड लाइन और I B is equal to zero micro ampere current के नीचे का जो ग्राफ है उसको अंतः क्षेत्र का है, और ये जो संतप्त क्षेत्र है उसको मैंने अलग से बताया है, और बीच वाला क्षेत्र जो कि सक्रिय क्षेत्र कहलाता है। अब इन क्षेत्रों में होता क्या है, इन क्षेत्रों में ट्रांजिस्टर में एक अनुमानित जो वोल्टेज लगाई गई है वो अपन देख रहे हैं, यहाँ पे मैंने शो किया है। तीन इसके ट्रांजिस्टर के टर्मिनल होते हैं, अपन पता है, एमीटर, बेस और कलेक्टर। इनके बीच में जो वोल्टता लगाई जाती है करीब करीब इसको मैंने इस तरह से बताया है। इसकी एक कैलकुलेशन करके अपन निकालने की कोशिश करेंगे जो निकाली गई है बाद में। अंतः क्षेत्र में जो कट ऑफ रीजन है उसमें आईबी का मान जीरो होता है, इसलिए आईसी लगभग आई ई आई सी ओ के बराबर होती है तथा संग्राहक संधि जो है यहाँ पश्च बायसित हो जाती है इस अवस्था में। इस स्थिति में ट्रांजिस्टर जो है ऑफ पोजीशन में कहा जा सकता है तथा ट्रांजिस्टर का प्रतिरोध इस अवस्था में बहुत ज़्यादा होता है, लगभग 750 मेगा ओम, दस के पावर छः ओम आ जाता है, जो कि बहुत अधिक है। अतः ऑफ अवस्था में ट्रांजिस्टर आदर्श स्विच की भांति कार्य कर सकता है अगर ये क्षेत्र की कंडीशन लगाई जाए तो। संतप्त क्षेत्र में V C upon I C का मान लगभग 15 ओम के आसपास होता है, अतः यहाँ ट्रांजिस्टर ऑन अवस्था में माना जा सकता है, जो कि ये प्रतिरोध बहुत कम है। ट्रांजिस्टर के ऑफ अवस्था में निर्गम पर अधिक वोल्टता प्राप्त होती है तथा इसकी ऑन अवस्था में बच्चों निर्गम पर निम्न वोल्टता प्राप्त होती है। अतः ट्रांजिस्टर को अपन ये कहें कि एक तरह से ये इन्वर्टर की तरह काम करता है, जिसको अपन प्रतिलोमक के नाम से जानते हैं। संकेत अपहासन की समस्या ट्रांजिस्टर स्विचन में नहीं होती है, क्योंकि ट्रांजिस्टर प्रवर्धक या एम्पलीफायर की तरह भी काम कर सकता है, इसलिए जो लॉस हो रहा है सिग्नल्स का उसको ये वापस से इम्प्रूव कर सकता है।
आदर्श ट्रांजिस्टर स्विच में निम्न अभिलाक्षणिक अपेक्षित हो सकते हैं और होने चाहिए। एक तो इसका अनंत निवेश प्रतिरोध होना चाहिए, एक इसका शून्य निर्गम प्रतिरोध होना चाहिए, तीसरा इसकी अनंत लब्धि होनी चाहिए और चौथी इसकी संतत अवस्था में शून्य संग्राहक उत्सर्जक विभवांतर होना चाहिए। ये सारी बातें हो तो अपन ये कह सकते हैं कि ट्रांजिस्टर एक तरह से आदर्श स्विच की तरह काम कर सकता है। अब अपन यहाँ देखेंगे छात्रों कि तर्क द्वार, तर्क संक्रियाओं की जो परिपथों द्वारा कैसे प्राप्त की जा सकती है। मतलब अपन ने ये जो गेट्स प्राप्त किए हैं, चाहे वो और गेट हो, चाहे नैंड हो, चाहे नॉट हो, चाहे नोर गेट हो, इनको अपन कुछ सर्किट के द्वारा भी प्राप्त कर सकते हैं। जो सर्किट बनाए जाते हैं वो एक्चुअली के अंदर दो तरह के सेमीकंडक्टर से अपन काम में ले सकते हैं, एक तो धातु ऑक्साइड, एक द्विध्रुवीय। यहाँ अपन द्विध्रुवीय तकनीकी वाले सेमीकंडक्टर्स का वर्णन करेंगे। इसमें तीन समूह या तीन वर्गों में इसको बांटा गया है। एक D T L, diode transistor logic, मतलब ये वो सर्किट है जिसके अंदर डायोड और ट्रांजिस्टर काम आएंगे। एक आएगा T T L, transistor transistor logic, जिसमें ट्रांजिस्टर और ट्रांजिस्टर ही काम में लेंगे सर्किट में। एक E C L, emitter coupled logic, और इसके अलावा एक लेते हैं अपन डी एल, जिसमें केवल डायोड लॉजिक आता है। एक इसमें आर डी एल भी होता है, रेजिस्टेंस डायोड लॉजिक के रूप में, और, और भी रेजिस्टेंस ट्रांजिस्टर के लॉजिक के रूप में भी काम में ले सकते हैं। तो यहाँ सबसे पहले ये जो सर्किट बताया है इसमें 9.1 में, 8.9.1 में अपन इसमें ये कह सकते हैं कि ट्रांजिस्टर को दो तर्क में जोड़ सकते हैं। एक कहलाता है धनात्मक तर्क, एक कहलाता है ऋणात्मक तर्क। तो बच्चों जो धनात्मक तर्क है उसमें प्लस फाइव वोल्ट को तो वन मानते हैं और जीरो वोल्ट को जीरो, और जो ऋणात्मक तर्क है उसमें माइनस फाइव वोल्ट को वन मानते हैं और जीरो वोल्ट को जीरो निरूपित करते हैं। सबसे पहले यहाँ अपन डिफाइन कर रहे हैं कि नोट या प्रतिलोमी इन्वर्शन वाला सर्किट कैसे बनाया। तो यहाँ सर्किट का डायग्राम मैंने बताया है सामने यहाँ। इसमें नोट या प्रतिलोमी संक्रिया उभयनिष्ठ उत्सर्जक विधा में प्रयुक्त ट्रांजिस्टर से प्राप्त की जा सकती है। निवेश पर अगर उच्च वोल्टता की अवस्था एक प्रयुक्त करने पे ट्रांजिस्टर जो है अपन जानते हैं संतप्त क्षेत्र में कार्य करता है, जिससे निर्गम पर निम्न वोल्टता की अवस्था जीरो प्राप्त होती है। और इसके विपरीत निवेश पे अगर अवस्था जीरो आरोपित करें तो ट्रांजिस्टर पे ये अंतःक्षेत्र में काम करता है और निर्गम पर वोल्टता अपने को वन प्राप्त होती है। इस तरह से ये नोट प्रक्रिया को संपन्न करता है। Input one, output zero, input zero, output one. तो इस अवस्था के अंदर अपन ने यहाँ कुछ कैलकुलेशंस करके यहाँ कुछ वैल्यूज़ भी इसकी निकालने की कोशिश की गई है यहाँ पे।
अगर दूसरा, अगर ये तो नोट के लिए हुआ, अगर अपन एंड द्वार के लिए बात करें तो एंड द्वार में हमने डीएल तर्क को काम में लिया है, मतलब डायोड जिसमें केवल डायोड जुड़े हुए हैं और रेजिस्टेंस जुड़े हुए हैं। तीन डायोडों को दिए गए चित्र आठ पॉइंट नौ पॉइंट टू के द्वारा अपन बता सकते हैं, इनको जोड़ा जाता है। डायोड के पी टर्मिनलों को आपस में कॉमन करके रेजिस्टेंस आर से जोड़ दिया है और जो डायोड का जो एन भाग है उसमें रेजिस्टेंस को जोड़ के उसके तीन इनपुट टर्मिनल एबीसी अपन ने बनाए हैं। एंड संक्रिया को यहाँ पे जो डिफाइन किया गया है, यहाँ अपन इसकी एक ट्रुथ टेबल भी बनाई है। हर सर्किट की ट्रुथ टेबल अपन बना सकते हैं और उससे भी सर्किट्स को अपन समझा सकते हैं। यहाँ कोई भी निवेश जब जीरो पे या अपन कहें वी जीरो पर होता है तो उस निवेश से जुड़ा डायोड जो है अग्रबायसित हो जाता है, और जब कोई भी निवेश प्लस पे वन पे होता है तो उससे जुड़ा डायोड पश्च बायसित हो जाता है। ये बात अपने को हमेशा ध्यान में रखनी है। तो इस अवस्था में कह सकते हैं कि जब निवेश वी जीरो पे होता है और डायोड अग्रबायसित होता है तो अपन ये कह सकते हैं कि डायोड चालन अवस्था में होगा, और जब चालन अवस्था में होगा तो निर्गमन पे भी वोल्टता वी जीरो प्राप्त होगी। जब सब डायोडों के निवेश उच्च वोल्टता वी वन पर होंगे तो सब डायोड उत्क्रमित बायस पे होंगे और वह अचालक अवस्था पे होंगी और इसलिए अपने को आउटपुट में वी वन प्राप्त होगा। तो इस तरह से ये क्रिया संपन्न कर सकता है और ये एक तरह से व्यवहार करता है कि एंड गेट की टेबल को ये सर्किट वेरीफाई करता है। इसी प्रकार से दूसरा जो सर्किट बनाया गया है छात्रों वो है डायोड ट्रांजिस्टर तर्क, जिसमें डीटीएल इसको अपन बोलते हैं। इसमें डायोड भी काम में लिया जाता है और ट्रांजिस्टर को भी इसके अंदर काम में लिया गया है। इस परिपथ में यदि कोई भी निवेश वी जीरो स्तर पर होगा तो उससे संबंधित जो डायोड है वो अपन जानते हैं चालू अवस्था में होगा और ट्रांजिस्टर के आधार पर वोल्टता शून्य होगी और ट्रांजिस्टर इस स्थिति में अंतःक्षेत्र में चला जाएगा और निर्गमन पर वोल्टता अपने को वापस शून्य प्राप्त होगी। इसी प्रकार से जब सब निवेश उच्च वोल्टता स्तर वी वन पर होंगे तो डायोड पर बायस उत्क्रमित बायस होगा, मतलब डायोड अचलन स्थिति में होगा, जिससे ट्रांजिस्टर के आधार पर वोल्टता वी वन हो जाएगी तथा ट्रांजिस्टर अब संतत क्षेत्र में कार्य करेगा, जिससे निर्गमन पर वोल्टता वी वन प्राप्त होगी। इस तरह डी टी एस सर्किट को भी अपन इसमें काम में ले सकते हैं। तीसरा जो सर्किट है वो है अपने पास T T L circuit, transistor transistor circuit. Transistor transistor circuit के द्वारा भी इस एंड ऑपरेशन को अपन प्राप्त कर सकते हैं। इसमें दो ट्रांजिस्टरों को आपस में सीरीज़ में जोड़ा गया है, जैसा कि आप चित्र 8.9.4 देख रहे हो आप, और फिर बाद में इससे एक और ट्रांजिस्टर क्यू थ्री जोड़ा गया है। तो ये ट्रांजिस्टर के अंतर्गत और संतप्त क्षेत्रों का वर्णन करके अपन इसकी ट्रुथ टेबल के द्वारा इसके टी टी एल व्यवस्था को अपन समझा सकते हैं।
अब बात आती है अपने और गेट कि जिस प्रकार से अपन ने नोट गेट को उन सर्किटों से प्राप्त किया है, उसी प्रकार से हम और गेट को भी सर्किटों से प्राप्त कर सकते हैं। एग्ज़ाम में जैसे कि आप देख रहे हो कि पंद्रह, चौदह, दो हज़ार अट्ठारह, उन्नीस, बीस हर साल एग्ज़ाम में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। डीएल अवस्था के अंदर जैसे पहले बताया था एंड गेट की, वैसे ही तीन डायोडों को जोड़ा गया है यहाँ पे। और इस डायोडों को जो जोड़ा गया है इस परिपथ में अपन ये कह सकते हैं कि जब भी किसी निवेश पर एक से अधिक निवेश पर उच्च वोल्टता होगी तो डायोड जो है अग्रवासित हो जाएगा और वी वन वोल्टता निर्गम प्रतिरोध आर पर प्रकट होगी, अर्थात निर्गम पर अवस्था वन प्राप्त होगी। और जब सब निवेश अवस्था ज़ीरो पे होंगे तो निर्गम पर भी अवस्था ज़ीरो प्राप्त होगी और इस प्रकार परिपथ में हमको और संक्रिया का संचलन होगा और इसकी ट्रुथ टेबल को मैंने यहाँ बताया गया है। डायोड ट्रांजिस्टर डीटीएल सर्किट से भी और गेट को प्राप्त कर सकते हैं अपन। डीटीएल में ये जो डायोड है इससे अपन ने ट्रांजिस्टर जोड़ दिया है और अपन ये जानते ही हैं कि जब सब निवेश जब सब निवेश शून्य वोल्टता पे होते हैं तब डायोड ऑफ अवस्था में होता है और ट्रांजिस्टर आधार पर भी जीरो वोल्टता लगती है। और जब ट्रांजिस्टर आधार पर जीरो वोल्टता लगती है छात्रों, तो इस स्थिति में ट्रांजिस्टर अंतःक्षेत्र में चला जाता है और निर्गम पर वोल्टता निम्न स्तर पर भी जीरो प्राप्त होती है। तो ये ट्रांजिस्टर के अंतक और संतप्त क्षेत्र कब काम लगते हैं उस हिसाब से अपने को आउटपुट मिलता चला जाता है। तीसरी व्यवस्था जो है छात्रों वो है टीटीएल सर्किट, जिसके अंदर केवल ट्रांजिस्टरों के ही काम में लाया गया है, यहाँ डायोड की कोई सहयोग नहीं लिया। इसमें दो ट्रांजिस्टर Q1 Q2 को समांतर क्रम में जोड़ा है और फिर बाद में इनको एक तीसरे ट्रांजिस्टर Q3 से जोड़ दिया गया है। और वही अंतक और इसमें अपन ये कह सकते हैं कि ट्रांजिस्टर इसमें जो निवेश सबके जो एक साथ जुड़े हैं, ट्रांजिस्टर समांतर क्रम में जुड़े होते हैं, जिससे एक भी निवेश पे उच्च धनात्मक वोल्टता होने पर उससे जुड़ा ट्रांजिस्टर ऑन अवस्था में आ जाता है और संतप्त क्षेत्र में कार्य करने लगता है और इससे बिंदु वाई पर वोल्टता लगभग शून्य हो जाती है। इस स्थिति में <clears throat> निर्गम ट्रांजिस्टर जो Q3 है ऑफ अवस्था में आ जाता है, वह निर्गम पर उच्च वोल्टता स्तर V1 की अवस्था में वन प्राप्त होती है। जब सभी निवेश शून्य वोल्टता स्तर पर होते हैं तब बिंदु वाई धनात्मक वोल्टता पर होता है और Q3 संतप्त अवस्था में आ जाता है। अतः इस स्थिति में निर्गम पर भी निम्न वोल्टता स्तर की अवस्था प्राप्त होती है और ट्रुथ टेबल को ये वेरीफाई कर सकते हैं हम। जिस प्रकार से और एंड नोटों के अपने सर्किट बनाए हैं उसी प्रकार से नैंड गेट का भी अपन सर्किट बना सकते हैं। और नैंड गेट में अपन डी टी एल नैंड को यहाँ डिफाइन किया गया है कि जिस तरह से डायोड भी काम में लिए हैं और ट्रांजिस्टर भी काम में लिए हैं। और कोई भी निवेश अवस्था जीरो में होने पर एंड द्वार के निर्गम पर अवस्था जीरो प्राप्त होती है और नैंड द्वार के निर्गम पर प्रतिलोमन अवस्था एक प्राप्त होती है। सभी निवेश अवस्था में एक पे होने पर नैंड द्वार के निर्गम पर अवस्था जीरो प्राप्त हो जाती है।
इस प्रकार से अपन नैंड गेट को समझा सकते हैं, यहाँ इसकी टेबल भी बना सकते हैं। तीन अपने इनपुट लिए हैं तो तीन इनपुट से आप सत्यमान सारणी बनाइए और सत्यमान सारणी के क्या रिजल्ट आ रहे हैं उसी हिसाब से वो रिजल्ट इसी सर्किट के हिसाब से अपने को प्राप्त होते हैं। और लास्ट के अंदर नॉर गेट को भी अपन इन सर्किट्स में काम में ले सकते हैं, डीटीएल सर्किट भी बना सकते हैं और ट्रांजिस्टर को आरटीएल सर्किट जिसको बोलते हैं, रेजिस्टेंस ट्रांजिस्टर logic, उसके भी अपन डिफाइन कर सकते हैं। प्रॉपर्टीज़ इनकी वही होगी कि डायोड कब तो अग्रबायसित होता है, कब पश्चबायसित होता है, ट्रांजिस्टर कब अंतः क्षेत्र में जाता है, ट्रांजिस्टर कब संतृप्त क्षेत्र में जाता है, उस हिसाब से ये रिजल्ट अपने देते हैं और उस हिसाब से अपन नोर गेट को भी सेटिस्फाई कर सकते हैं। तो ये सारे गेट्स के मेनली इनके सर्किट्स पूछे जाते हैं, ट्रुथ टेबल इनकी बनवाई जाती है जो कि आप लोगों को सबको बनानी है। इसमें हालांकि इस नोट्स में जैसे नोर गेट की ट्रुथ टेबल यहाँ नहीं बताई है मैंने, लेकिन नोर गेट की ट्रुथ टेबल पहले बता चुका हूँ आपको। तो जब भी, भी आप इसकी तैयारी करें तो साथ के साथ यहाँ भी इसकी ट्रुथ टेबल नॉर गेट की, नैंड गेट की और जिस <coughs> जिस भी lojic gates की अगर ट्रुथ टेबल नहीं बनी हुई है, बहुत इजी है, आप उसको इसको बना सकते हैं। तो इस तरह से अपन इन तर्क द्वारों को समझ सकते हैं और इनको डिफाइन कर सकते हैं।